हेलो दोस्तों, आप लोगों का इस चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। मैं एस एन शुक्ला आप लोगों का इस चैनल पर स्वागत करता हूं। और आपके इस चैनल पर इंग्लिश से रिलेटेड सारी प्रकार की जानकारी उपलब्ध कराई जाएगी। और इंग्लिश से बहुत से स्टूडेंट हैं जो इंग्लिश से घबराते हैं थोड़ा कि उनको समझ में नहीं आती इंग्लिश कैसे, या कठिन है, या वर्ड मीनिंग या जो कुछ भी एक्सप्लेनेशन उसका या हिंदी वर्जन उसको समझ नहीं पाते हैं। तो आपको इस चैनल पर सारे क्वेश्चन का आंसर करवाया जाएगा और आंसर के साथ साथ उसका हिंदी ट्रांसलेशन भी उपलब्ध कराया जाएगा ताकि आप उसको आसानी से समझ सकें और अपनी परीक्षा में आसानी से लिख सकें। तो दोस्तों आइए चर्चा करते हैं। आज टाइम को ज़्यादा वो ज़्यादा टाइम को ध्यान में रखते हुए सबसे पहले आज हम इस पर चर्चा करने वाले हैं B A second year part two English के पेपर के बारे में कि कैसे b.a 2nd year वालों का पेपर कैसे आता है, कैसे उनको लिखना होता है। फर्स्ट पेपर के बारे में चर्चा करनी है। तो ये आपका ये समझ लीजिए अनसाल पेपर या मॉडल पेपर आप समझ सकते हैं कि किस प्रकार से आपके क्वेश्चन आने हैं आपकी परीक्षा में और उनको कैसे आपको सॉल्व करना है, कितने क्वेश्चन आपके वेरी शॉर्ट आंसर टाइप के रहेंगे, कितने शॉर्ट आंसर, कितने लॉन्ग आंसर टाइप के क्वेश्चन रहेंगे, यानी इन सारे क्वेश्चन पर चर्चा होनी है। और ज़्यादातर दोस्तों क्वेश्चन जो पुराने परीक्षाओं के हैं, पहले की परीक्षाओं के हों, अक्सर रिपीट होते रहते हैं। तो कौन से क्वेश्चन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये आप देखिए। तो आइए चर्चा करते हैं इस पर। सबसे पहले देखिए लिखा हुआ है बी ए पार्ट टू यानी सेकेंड ईयर इंग्लिश यानी english literature का 2015 यानी 2015 का ये पेपर है कि कैसे पेपर आया हुआ था। फर्स्ट पेपर आपका है, पेपर नंबर फर्स्ट है प्रोज, यानी प्रोज को आप समझते हैं, प्रोज का मतलब गद्य होता है। अब नीचे दिया गया है नोट, नोट में आप क्या चीज़ें लिखा हुआ है इसको ध्यान दीजिए। अटेम्प्ट ऑल क्वेश्चंस, यानी सारे क्वेश्चन आपको करने हैं। Mark allotted to each question are indicated against against it, यानी जो भी इसके मार्क यानी क्वेश्चन के मिलने हैं, यानी दो नंबर का है, चार नंबर का है कि आठ नंबर का है, कितने नंबर का है, ये प्रत्येक प्रश्न के आगे लिखा गया है। अब देखिए सेक्शन ए, सेक्शन ए जो है वो इसमें क्या करना है, इसमें भी एक नोट दिया गया है, यानी आप समझते हैं कि क्वेश्चन को, पेपर को टोटल थ्री सेक्शन में डिवाइड किया जाएगा, सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी।
तो तीनों सेक्शन में पहले सब सेक्शन ए के बारे में चर्चा करते हैं। लिखा हुआ है अटेम्प्ट ऑल क्वेश्चन, यानी सारे क्वेश्चन आपको करने हैं। Give answer of each question in about 50 words, यानी सारे मतलब ये इस सेक्शन के अंतर्गत जो भी क्वेश्चन रखे गए हैं उनको उनका आंसर जो है वो आपको 50 शब्दों में लिखना है, यानी लगभग 50 शब्द होने चाहिए, कम ज़्यादा भी हो सकते हैं, दो चार शब्द इधर उधर उससे कोई, लेकिन नियर अबाउट जो है वो 50 वर्ड्स होने चाहिए। तो आइए क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं। वन में पहले में क्वेश्चन, उसके बाद पहला खंड उसमें दिया गया है कि what do you understand by Simni sectors, यानी सिमनी सेक्टर, सेक्टर का मतलब वैसे क्षेत्र से होता है, सिमनी एक एरिया का नाम है। तो what do you understand, आप क्या समझते हैं बाई सिमनी सेक्टर, यानी सिमनी सेक्टर से आप क्या समझते हैं, ये चीज़ यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन के अंतर्गत दिखाई गई है। दूसरा क्वेश्चन जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपका है जो परीक्षा में आता रहता है, which things is needed for a person if the reads little, यानी कौन से which things is needed, कौन सी चीज़ ज़रूरी होती है फॉर ए पर्सन, उस व्यक्ति के लिए, if the reads little, यदि थोड़ा कम पढ़ा लिखा हुआ व्यक्ति है तो उसके लिए कौन सी चीज़ें ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं, ये बात क्वेश्चन नंबर सेकंड में पूछा जा रहा है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है what do we want to be pleased with flattery, यानी फ्लेटरी से, फ्लेटरी का मतलब चापलूसी होता है, चापलूसी से हम किस प्रकार से पसंद मतलब प्रसन्न होते हैं, इस बात को हम क्या पसंद मतलब प्रसन्न हो जाते हैं, इस बात को पूछा गया है फ्लेटरी से, चापलूसी से। फोर्थ नंबर है what relationship lies between Sir Roger and Joseph, यानी सर रोजर और जोसेफ के बीच में कौन सी रिलेशनशिप थी उन दोनों के बीच में, इस बात को यहाँ पर पूछा गया है क्वेश्चन नंबर फोर में। अब क्वेश्चन नंबर उसके बाद आपका आ जाता है फोर नंबर तक डिस्कस हो चुका है, ये फाइव जो उसका पहले का ये पांचवा जो है describe the occasion of Lamb's life when he wrote his essay Dream Children, यानी आप जानते हैं कि आपके इसमें कितने आपके सेक्शन में आपके इसमें फर्स्ट पेपर में कौन कौन से एस्से हैं जो इंक्लूड हैं, तो इसमें टोटल नाइन एस्से जो इंक्लूड किए गए हैं, नाइन राइटर हैं, नाइन राइटर्स के आपके एस्से इसमें से तीन यूनिट के अंतर्गत रखे गए हैं। ये आपका सिलेबस है, कोर्स है। तो चार्ल्स लैम्ब का, चार्ल्स लैम्ब का जो है वो इसमें ड्रीम चिल्ड्रन, ड्रीम चिल्ड्रन नाम का एस्से है। इस एस्से में पूछ रहा है कि describe the occasions of Lamb's life, यानी लैम्ब के जीवन के मतलब किस पहलू पर या किस अवसर पर when he wrote his essay Dream Children, यानी लैम्ब के जीवन मतलब लैम्ब ने अपने जीवन के किस अवसर पे ये एस्से लिखा हुआ है। ये एस्से का नाम ड्रीम चिल्ड्रन, यानी ड्रीम चिल्ड्रन नामक एस्से उन्होंने कब लिखा था, किस अवसर पर लिखा था, जीवन के लाइफ के किस पहलू पर लिखा था। और उसके आगे छठवां देखते हैं। छठवां क्वेश्चन जो है वो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो पेपर में आया है, comment on three qualities of Oliver Goldsmith prose style, यानी ओलिवर गोल्ड स्मिथ जो आपके नेक्स्ट एसेइस्ट हैं आपके कोर्स में हैं, उनके बारे में पूछ रहा है कि उनके कमेंट ऑन थ्री क्वालिटीज, यानी कमेंट करना है आपको, टिप्पणी करना है थ्री क्वालिटी, तीन विशेषताओं के बारे में आप Goldsmith prose style, prose style यानी गद्य शैली, गद्य शैली के बारे में, यानी ओलिवर गोल्ड स्मिथ के गद्य शैली के बारे में आपको तीन कमेंट करने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, what is El Dorado. Next question आपका जो सातवां क्वेश्चन है, एल डोरेडो क्या चीज़ है। तो एल डोरेडो आप जानते हैं कि एक एस्से का नाम है, आर एल स्टीवेंसन जो एसेइस्ट हैं आपके कोर्स में हैं, उन्हीं का ये एस्से है। अब उसके बारे में आपको बताना है कि ये क्या चीज़ है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, देखते हैं कि defines superstition is your own word, यानी इसके बारे में ये कह रहा है कि इसकी आपको परिभाषा लिखनी है, ये क्या चीज़, अंधविश्वास। सुपर सुपरस्टिशन का मतलब होता है अंधविश्वास, यानी अंधविश्वास को परिभाषित करिए योर ओन वर्ड्स, यानी अपने शब्दों में, अपने शब्दों में अंधविश्वास की डिफिनीशन आपको लिखनी है, परिभाषा लिखनी है। नौवां क्वेश्चन दोस्तों देखते हैं कि what do certain psychologist tell about forgetting, यानी what do you certain psychologist tell about forgetting, यानी फॉरगेटिंग का मतलब होता है दोस्तों भूल होता है। भूल के बारे में कुछ जो साइकोलॉजिस्ट हैं उन्होंने क्या कहा है, साइकोलॉजिस्ट का मतलब मनोवैज्ञानिक होता है दोस्तों। कुछ मनोवैज्ञानिकों ने भूल के बारे में क्या चीज़ बताई है, तो इसके बारे में इसमें चर्चा करनी है, इसके बारे में इसका आंसर लिखना है कि कुछ मनोवैज्ञानिकों ने भूल के बारे में क्या बताया हुआ है। ये आपका जो फॉरगेटिंग नाम का चैप्टर है, ये उसी चैप्टर से क्वेश्चन है और इसके बारे में आपको बताना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दसवां है discuss in brief the prose style of J B Priestley, यानी जे बी प्रीस्टले जो आपके असिस्ट हैं, इसमें आप उनका एस्से जो है स्टूडेंट मोब्स जो है, ये एस्से आपका आपके कोर्स में है, तो उनके बारे में डिस्कस करना है, यानी चर्चा करनी है आपको, संक्षेप में चर्चा करनी है प्रोज स्टाइल। प्रोज स्टाइल यानी वही बात गद्य शैली के बारे में, जे बी प्रीस्टले के गद्य शैली के बारे में आपको इस क्वेश्चन में उनका मतलब उसके बारे में आंसर लिखना है, चर्चा करनी है।
उसके बाद दोस्तों ये सेक्शन ए जो है वो आपका कंप्लीट हो जाता है। ये वेरी शॉर्ट आंसर टाइप का क्वेश्चन रहेगा और इसके आंसर जो हैं पहले ही बता दिया गया कि 50 वर्ड्स में टोटल लिखने हुए हैं, यानी नियर अबाउट 50 होने चाहिए, कम ज़्यादा भी हो सकते हैं। चलिए देखते हैं सेक्शन बी। सेक्शन बी अब ये जो है ये आपका अटेम्प्ट ऑल क्वेश्चन, यानी सारे प्रश्नों का उत्तर लिखिए। Give answer of each question in about 200 words, यानी इन प्रश्नों के उत्तर लगभग आपको 200 शब्दों में लिखने हैं। अब 200 शब्दों में लिखने हैं, 200 से 210 या 190 भी होगा तो कोई उससे प्रॉब्लम नहीं होती है। बस आपको एक कॉन्सेप्ट होना चाहिए कि इतने 200 वर्ड्स लिखने हैं तो एक पेज में या जितने डेढ़ पेज में आपका कवर हो जा रहा है बस उतना लिखना है। ये समझ लीजिए लघु उत्तरीय टाइप का क्वेश्चन है, तो इसमें ये दिया गया है। उसके बाद आगे देखते हैं इसमें क्या चीज़ें हैं। तो सेक्शन बी आपका दिया गया है। अब सेक्शन बी में दूसरा क्वेश्चन आता है, चूँकि पहले क्वेश्चन में 10 उसके पार्ट दिए गए थे, 10 क्वेश्चन छोटे-छोटे इंक्लूड किए गए थे। सेकंड नंबर क्वेश्चन जो है क्या कह रहा है, explain with reference to the context the following passage, यानी नीचे लिखे हुए जो पैसेज हैं उनको आपको उनकी आपकी व्याख्या करनी है, एक्सप्लेन करना है, उनको व्याख्या करनी है कैसे, रेफरेंस और कॉन्टेक्स्ट के साथ, यानी संदर्भ और प्रसंग के साथ नीचे लिखे हुए जो आपके पैसेज हैं, पैराग्राफ हैं, उनकी व्याख्या करनी है। History make man wise, poets witty, the mathematics subtle, natural philosophy deep, moral grave, logic and rhetoric able to contend, यानी ये एक पैसेज दिया गया है। ये पैसेज चूंकि आपके एस्से का है और इसके संदर्भ सहित आपको व्याख्या करनी है, यानी आपको रेफरेंस लिखना है, कॉन्टेक्स्ट लिखना है और एक्सप्लेनेशन लिखना है। अथवा और, और लिखा हुआ है यानी अथवा, यानी या तो आप ऊपर वाला करिए और या तो उसके जगह पे आप दूसरा वाला कर सकते हैं। इसमें such an essay companion as this either now and then throws out a little flattery or lets a man silently flatter himself in his superiority to him, यानी ऊपर वाले पैसेज की आप चाहें तो संदर्भ सहित व्याख्या करें अथवा वो नहीं आता है तो सेकंड वाले के। अब दोस्तों ये क्वेश्चन दिए गए हैं, इसका आंसर क्या है आपके कोर्स में आपके चैप्टर से लिया गया है, किस पार्ट का है, ये सारी चीज़ की चर्चा की जाएगी। आपको हिंदी में सारी चीज़ें व्याख्या सहित आपको एक्सप्लेनेशन के साथ, एक्सप्लेनेशन इंग्लिश और हिंदी में सब चीज़ बताया जाएगा। चैप्टर वाइज चैप्टर सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और सब कुछ आपको सॉल्व कराए जाएंगे। तो आप मेरे साथ जुड़े रहिए, इस चैनल के साथ जुड़े रहिए। चैनल को दोस्तों आगे के वीडियो में आपको सॉल्व कराया जाएगा ये सारे क्वेश्चन, तो इसलिए चैनल को आप सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करें, उसके बाद बेल आइकन दबाएं, बेल आइकन दबाने के बाद ऑल पर क्लिक कर दीजिए ताकि जो भी वीडियो तुरंत, मतलब जो भी वीडियो यहाँ से डाला जाए तुरंत नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच जाए और आप उसको देख सकें।
इस पर चैनल पर दोस्तों यानी इंग्लिश से रिलेटेड आपको बीए एमए के सारे कोर्सेज जो हैं उपलब्ध कराए जाएंगे। सारे एक एक चैप्टर की व्याख्या आपको हिंदी अंग्रेजी दोनों में उपलब्ध होगी ताकि आप आसानी से समझ सकें और कैसे प्रश्नों को लिखना है, कौन-कौन से प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं, कौन से प्रश्न ज़्यादातर परीक्षा में पूछे जाते हैं और नेक्स्ट ईयर यानी इस साल कौन से क्वेश्चन आने वाले हैं, ये सारे क्वेश्चन या सारे चैप्टर आपको यहाँ पर उपलब्ध होंगे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि नोटिफिकेशन तुरंत आपको मिल जाए। चलिए दोस्तों, इस क्वेश्चन नंबर टू के बाद देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर थ्री जो है वो क्या चीज़ है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री में भी आपको एक्सप्लेनेशन करना है, यानी लिखा हुआ है explain with reference to the context the following passage, यानी नीचे लिखे हुए पैसेज का आपको वही बात रेफरेंस और कॉन्टेक्स्ट के साथ यानी संदर्भ और प्रसंग के साथ आपको व्याख्या करनी है इसकी। There is always a new horizon for onward looking man and although we dwell on a small planet immersed in petty business and not enduring beyond a brief period of years, we are so constituted that our hopes are inaccessible like stars. यानी इस पैसेज की व्याख्या आपको करनी है और पहले आपको रेफरेंस एंड कॉन्टेक्स्ट लिखना है। रेफरेंस कॉन्टेक्स्ट लिखना आप लोग इंटरमीडिएट में या उससे पहले समझ चुके हैं कि कैसे रेफरेंस लिखा जाता है, यानी संदर्भ सहित व्याख्या जो चीज़ आप हिंदी में समझते हैं वही चीज़ यहाँ पर करना है। ये पैसेज आपको देखना है कि कौन से चैप्टर से है और उस चैप्टर से यानी रेफरेंस में आप समझते हैं कि केवल चैप्टर का नाम और उसके राइटर का नाम लिखना होता है। तो ये चीज़ जाने रहिए दोस्तों। और उसके बाद इस पैसेज के अलावा आर करके दिया गया है, यानी आप चाहें तो ये करें, चाहें तो दूसरा करें। दूसरा जो दिया गया है ये आपका है the fishing rod of reality is forgotten by him as he day dreams over the feast of the fishing rod of utopia. यानी इस पैसेज की व्याख्या या तो आप ऊपर वाले की करिए और या तो नीचे वाले का एक्सप्लेनेशन जो है वो आप लिखिए रेफरेंस और कॉन्टेक्स्ट के साथों साथ। आइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। फोर में क्या है कि write a short essay on the prose style of Bacon, यानी बेकन की प्रोज स्टाइल जो है, गद्य शैली जो है, Francis Bacon जो आपके बहुत ही फेमस राइटर हैं, बहुत ही फेमस एसेइस्ट हैं, तो उन्हीं के बारे में पूछ रहा है, Francis Bacon के बारे में पूछ रहा है कि उनके बारे में क्या करना है, आपको शॉर्ट एसे लिखना है, यानी छोटा सा निबंध लिखना है on the prose style of Bacon. ये बेकन के प्रोज स्टाइल के बारे में, गद्य शैली के बारे में लिखना है। अथवा, अथवा क्या चीज़ करना है, ये चीज़ देखिए, discuss Joseph Addison as an essayist, अथवा जोसेफ एडिसन जो हैं वो एसेइस्ट हैं, इस बात की चर्चा आपको करनी है। यानी चाहे तो आप वो करें और चाहे तो ये करें, दोनों में से एक क्वेश्चन का आंसर आपको लिखना है। दोस्तों क्वेश्चन नंबर फाइव है, फाइव नंबर क्वेश्चन देखते हैं। What aspects of Lamb personality do you find in his essay Dream Children, यानी चूंकि लैम्ब का ये ड्रीम चिल्ड्रन है, पहले ही आपको बताया चार्ल्स लैम्ब का ये एसे है ड्रीम चिल्ड्रन, तो पूछ रहा है कि what aspects of Lamb personality, यानी लैम्ब के व्यक्तित्व के बारे में आप यहाँ पर उनका जो एसे है ड्रीम चिल्ड्रन है, कौन सा पहलू का अध्ययन करते हैं, कौन सा पहलू आप वहाँ पर प्राप्त कर सकते हैं। यानी ड्रीम चिल्ड्रन जो इनका एसे है, चार्ल्स लैम्ब का एसे है, इस एसे में आप लैम्ब के व्यक्तित्व की कौन पर्सनालिटी के यानी उनके व्यक्तित्व के कौन से पहलू को प्राप्त करते हैं। डू यू फाइंड, फाइंड का मतलब प्राप्त करना, यानी आपको क्या चीज़ उसमें दिखाई पड़ता है कि ड्रीम चिल्ड्रन में उन्होंने अपने व्यक्तित्व के पहलू यानी उनके व्यक्तित्व के कौन से पहलू उसमें ज़्यादा आपको दिखाई पड़ते हैं या उनके व्यक्तित्व के बारे में क्या पता चलता है, ये चीज़ यहाँ पर लिखनी है आपको। अथवा है कि समराइज द एसे एल्डोराडो, यानी एल्डोराडो जो है उसके बारे में उसको आपको समराइज करना है, उसका सारांश लिखना है। तो सारांश लिखना है दोस्तों। अब ये चूँकि 200 वर्ड्स पहले ही बताया गया है कि 200 वर्ड्स में आपको लिखने हैं, तो आप 200 शब्द के अंतर्गत उसको आप इसकी व्याख्या कर सकते हैं, समराइज कर सकते हैं, उसको उसका सारांश लिख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स आता है दोस्तों कि write in your own words the views of Steele of Steele on flattery, यानी फ्लैटरी पर, फ्लैटरी का मतलब वही बात चापलूसी पहले ही बताया गया कि write in your own words यानी अपने शब्दों में लिखिए द व्यूज ऑफ स्टील, यानी स्टील जो आपके एसेस्ट हैं उनका क्या विचार है फ्लैटरी के बारे में, रिचर्ड स्टील जो आपके हैं उनका क्या विचार है फ्लैटरी के बारे में, इस बात को आपको यहाँ पर लिखना है, अपने शब्दों में उनकी व्याख्या करनी है। अथवा comment on the prose style of Robert Lynd, Robert Lynd के प्रोज स्टाइल के बारे में, गद्य शैली के बारे में टिप्पणी करनी है दोस्तों। तो चाहे आप तो ऊपर वाला प्रश्न करिए और चाहे तो नीचे वाला प्रश्न करिए। उसके बाद ये आपका सेक्शन बी कंप्लीट हो जाता है। सेक्शन सी आता है और इसमें पहले ही निर्देश दिया गया है कि सेक्शन सी में आपको नोट लिखा गया है कि अटेम्प्ट एनी क्वेश्चन, यानी एनी टू क्वेश्चन लिखा गया है, यानी केवल इसमें जितने, अब इसके आगे के जो क्वेश्चन है सेक्शन सी में जितने क्वेश्चन दिए गए हैं उनमें से केवल दो प्रश्नों को आपको करना है, दो क्वेश्चन आपको करना है। Give answer of each question in about 500 words, यानी इन प्रश्नों का उत्तर जो है वो आपको लगभग 500 शब्दों में देना है। यानी 500 शब्दों कहने का मतलब ये लॉन्ग आंसर है दोस्तों, तो लॉन्ग आंसर है तो आपको कम से कम दो तीन, तीन उन पेज में, लगभग तीन या चार पेज में, या आप जितना बढ़िया लिख पाएँ, यानी सारी बातें उसमें आ जानी चाहिए जो पूछ रहा है, यानी लॉन्ग आंसर ये है। तो लॉन्ग आंसर कौन सा है, पहला क्वेश्चन इसमें जो है सेक्शन सी में, यानी क्वेश्चन नंबर सेवन, टोटल ये सेवन नंबर है, लेकिन लॉन्ग आंसर का पहला है। क्या करना है, क्या पूछ रहा है दोस्तों, इसमें कह रहा है कि discuss Bacon as the wisest brightest and meanest mankind, यानी बेकन जो है बहुत ही बुद्धिमान, बहुत ही अच्छे व्यक्तित्व वाले आदमी हैं, इनके बारे में आपको डिस्कस करना है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर बताई गई क्वेश्चन सेवन में। क्वेश्चन नंबर एट यहाँ पर देखिए, ये ऊपर के कुछ क्वेश्चन उसमें हैं, लेकिन तो यहाँ पर सेक्शन सी में जो आपका दिया गया था क्वेश्चन नंबर सेवन था, और सेवन के बाद क्वेश्चन नंबर एट है। एट पर यहाँ पर देखिए कि लिखा हुआ है discuss Steele as an essayist, यानी स्टील जो है वो क्या है, एक एसेस्ट के रूप में इनकी चर्चा करना है, इनके बारे में वर्णन करना है, विस्तार में लिखना है, चूंकि 500 वर्ड्स में लिखना है दोस्तों। उसके बाद है question number nine, discuss Charles Lamb as a romantic essayist, यानी चार्ल्स लैम्ब को एक रोमांटिक एसेस्ट के रूप में इनका वर्णन करना है। निबंधकार हैं, एक रोमांटिक निबंधकार हैं, या यूँ समझ लीजिए छायावादी निबंधकार के रूप में इनका वर्णन करना है चार्ल्स लैम्ब, इनके बारे में डिस्कस करना है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन आता है कि discuss A G Gardiner as an essayist, यानी वही बात, यानी चर्चा करनी है, वर्णन करना है एजी गार्डनर जो है उनका एक एसेस्ट के रूप में, निबंधकार के रूप में चर्चा करनी है, उनके बारे में वर्णन करना है, यानी ये बताना है, ये लिखना है कि एजी गार्डनर जो हैं वो एक निबंधकार हैं, इसके बारे में आपको लिखना है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि write a critical appreciation of the essay forgetting, यानी फॉरगेटिंग जो एसे है, निबंध है, वही भूल और भुलक्कड़पन के बारे में, तो इसको आपका एक क्रिटिकल एप्रिसिएशन लिखना है।
तो ये क्वेश्चन टोटल दोस्तों इलेवन क्वेश्चन, यानी इस सेक्शन में, सेक्शन फाइव में आपका फाइव क्वेश्चन है। अब इस फाइव क्वेश्चन में से आपको टोटल लिखना कितना था, यानी लिखना है केवल टू क्वेश्चन। टू क्वेश्चन के आंसर आपको लिखने हैं। इन दो क्वेश्चन, ये जो दो क्वेश्चन आपके हैं वो लॉन्ग आंसर टाइप के क्वेश्चन हैं और इन दो क्वेश्चन का जवाब। अब इस प्रकार आपका ये पूरा पेपर, फर्स्ट पेपर जो है वो प्रोज आपका कंप्लीट हो जा रहा है। अब चूंकि कई यूनिवर्सिटी में फर्स्ट या सेकंड कुछ भी हो सकता है, यानी प्रोज से रिलेटेड जो आपके बीए पार्ट टू में जो ये रखा गया कोर्स जो रखा गया है वो उसके बारे में ये चर्चा हो चुकी है। और ये आपका फर्स्ट पेपर या सेकंड पेपर भी हो सकता है, उससे आप परेशान नहीं होना, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, फर्स्ट नहीं तो सेकंड। तो दो पेपर आपके होने होते हैं, दोनों में से फर्स्ट होगा या सेकंड होगा। फिलहाल ज़्यादातर में फर्स्ट पेपर है, ज़्यादातर यूनिवर्सिटीज़ में ये फर्स्ट पेपर है, प्रोज है। तो ये दोस्तों ये पूरा पेपर हो गया आपका। ऐसे ही पेपर आपके उसमें आने हैं। ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन थे, जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन थे आपको बता दिए गए हैं। और भी कई इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं, उसके बारे में आप आगे चर्चा करेंगे आपसे। तो चलिए दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट आप लिख सकते हैं कि आपको किस चैप्टर से रिलेटेड वीडियो की ज़रूरत है, आपको क्या चीज़ जानना है, ग्रामर सेक्शन से कुछ जानना है या जो कुछ भी जानना है तो आप उसको यहाँ पर कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तो दोस्तों, इस चैनल से जुड़ने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।